Chemical properties of metals and non metals का ये थर्ड पार्ट है। इसमें हम displacement reaction के बारे में पढ़ रहे हैं। तो displacement reaction क्या होता है? ये एक ऐसी रिएक्शन होती है जिसमें more reactive metal less reactive metal को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जांपल हमने लिया हुआ है, एक हमारे पास मेटल है आयरन और दूसरा मेटल है हमारे पास कॉपर, और कॉपर जो यहाँ पर यूज़ किया गया है वो उसके सॉल्ट सॉल्यूशन के फॉर्म में यूज़ किया गया है। तो हमने क्या बताया था कि जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होगा वो दूसरे मेटल के सॉल्ट सॉल्यूशन से उस मेटल को हटा देगा। तो यहाँ पे आयरन अगर ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है तो ये कॉपर को यहाँ से हटा देगा, और आयरन जो है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है। रिएक्टिविटी टेबल हमने आपको पिछले जो वीडियो पार्ट था उसमें दिया हुआ है, आप उसको लिख लीजिए। अगर वहाँ से नहीं समझ में आ रहा है तो हम इसको आ, आ, आपको प्रोवाइड कर देंगे पूरा टेबुलर फॉर्म में भी, ठीक है। तो उसको आप याद कर सकते हैं। तो ये जो रिएक्शंस हैं वो ईज़िली हो जाएंगी। मेटल कौन ज़्यादा रिएक्टिव है कौन कम रिएक्टिव है ये आपको मालूम रहेगा, ठीक है। तो कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन को जब आयरन मेटल के साथ रिएक्ट कराया जाता है तो ये रिएक्शन हो जाती है और फेरस सल्फेट और कॉपर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब more reactive iron displaces a less reactive copper from its salt solution, ठीक है। Displacement reaction takes place because iron is more reactive than copper, ठीक है। अब इसी रिएक्शन को अगर हम बोलें कि आपके पास में क्या है, आपके पास में है, देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ F E S O four है, ठीक है, और इसका रिएक्शन कॉपर के साथ करवाना है और आप बताइए क्या प्रोडक्ट्स फॉर्म होंगे, तो क्या होगा, तो ये रिएक्शन नहीं होगी। आप क्या बताएंगे, नो रिएक्शन। क्यों नो रिएक्शन? क्योंकि कॉपर जो है वो आयरन को यहाँ से डिस्प्लेस नहीं कर सकता है। Copper is less reactive than iron, तो less reactive metal more reactive metal को हटा नहीं पाएगा यहाँ से और रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। समझ गए आप? अच्छा, जैसे कि यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया, दूसरा एक और एग्जांपल यहाँ पे लिया है हमने, Z N S O four के साथ में जिंक सल्फेट के साथ में आयरन का रिएक्शन है। तो यहाँ पर रिएक्शन नहीं हो रही है क्योंकि जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है आयरन के कंपैरिजन में, तो आयरन कम रिएक्टिव हुआ, तो कम रिएक्टिव मेटल ज़्यादा रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर displacement reaction आपने पढ़ा, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट के लिए वो जो टेबल है वो आपको याद होनी चाहिए। मैं उस टेबल को फिर से लिख दे रहा हूँ, आप लोग उस टेबल को याद कर लें तो जितने भी displacement reactions हैं वो आपको ईजिली समझ में आ जाएंगी और उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए देखिए displacement reaction में, सॉरी, ये जो टेबल है रिएक्टिविटी सीरीज़ की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। First of all potassium, then sodium, calcium, magnesium, एल्यूमिनियम, जिंक, और जिंक के नीचे से मैं इधर लिख रहा हूँ, आप उसको नीचे ही लिखेंगे जिंक, फिर आयरन आता है जिंक के बाद में, आयरन के बाद में कोबाल्ट, निकल, टिन, लेड, ठीक है, फिर आता है हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन के नीचे आते हैं copper, mercury, silver, gold and platinum, ठीक है। तो ये ऑर्डर है रिएक्टिविटी का, डिक्रीजिंग ऑर्डर, मीन्स सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा है? Potassium, it is the most reactive, most reactive metal, ठीक है। और प्लेटिनम क्या है? It is least reactive metal, ठीक है। चलिए।